हलो फ्रेंड्स आज किस वीडियो में आपको यह उताने जारों की कैसे आप अपने iqz6 pro android वाइल फोन में आप पासवर्ड लॉक रिमूव कैसे कर सकते हैं अपने वाइल फोन से ठीक है पर यह पासवर्ड लॉक रिमूव होने के बाद आपके वाइल फोन के सेटिंग कैसे का आपको यह option मिलेगा security का security पर सेलेक्ट करना है security के इस page में आपको यह option मिलेगा screen lock screen lock पर सेलेक्ट करना है अब यहाँ पर आपने जो भी password lock लगा रखा है अपने फोन पर उसे आपको यहाँ पर एंटर कर देना है ठीक है फिर इसके बाद राइट किलिक करना है तो आपका next page ओपन होगा यहाँ पर मेरा password lock पहले से सेट है ठीक है आप password lock को remove करने के लिए page open होगा इस page में आपको नीचे यह remove का option tap कर देना है ठीक है तो आपको जो आने यह screen lock के नीचे known लिखा हुआ आ जाएगा यानि कि आपका password lock इस तरीके से तो यह setting इस तरीके से काम करेगी आपकी password lock remove होने के बाद ठीक है अब मैं आपको इस setting को धूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ आपकी mobile phone में आपको करना है क्या है जो setting page है फोन का इसको आपको फिर से open करना है ठीक है तो फिर से open कर लिजिए setting page को आपको सबसे उप सबसे उपर यह search icon को option select करना है और यहां पर आपको search बार में type करना है screen lock screen lock आप यहां पर type कीजिए तो आपको जोई नीचे की साट यह screen lock का option show हो जाएगा आपको screen lock का यह वाला option select करना है जिसके नीचे setting security लिखा होगा इसे select करना आपको ठीक है इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly setting page में लेकर आ जागा और इस setting को highlight करेगा इस तरीके से तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंड़ने का आपके mobile phone में